अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल कतर खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर आ रही है, more than 3.1 million passenger use Doha metro Lusail tram during the Asian Cup group stage. भाइयों, जैसा कि आप लोगों को सभी को पता होगा, कतर में भी एशियन एफसी एशियन कप का मैच का क्रेज चल रहा है, यानी एफसी एशियन मैच जो है वो चल रहा है। लगभग बत्तीस टीमें पार्टिसिपेट की थी, जिनमें से दोस्तों ग्रुप स्टेज मैच खत्म हो चुका है। तो साथियों, ग्रुप स्टेज मैच खत्म होने के दौरान लगभग कतर में 3.1 मिलियन पैसेंजरों ने ट्रैवल किया, यानी सफ़र किया है दोहा मेट्रो से और लूसेल ट्रम से। साथियों 3.1 मिलियन का मतलब हो गया लगभग मान के चलिए कि 31 Lakh लोगों ने ट्रैवल किया सिर्फ 15 से 10, 15 से 20 दिनों के अंदर। साथियों, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कतर में जो एफसी एशियन मैच कप जो चल रहा है उसकी कितनी ज़्यादा दोस्तों क्रेज आपको देखने को मिल रहा है। तो भाइयों, ये बहुत ही बड़ी बात है और एक तरह का साथियों ये रिकॉर्ड भी बन रहा है, क्योंकि जब और भी बहुत सारे मैचें कतर में हुई थी पर इतना ज़्यादा भीड़ भाड़ दोस्तों देखने को मैच के दौरान नहीं मिला था। साथ ही कुछ मैं आपको एक आंकड़ा बता देता हूँ, performing during the group stage, यानी जो ग्रुप स्टेज के जो मैच चला था 12 तारीख से लेकर 25 तारीख तक, जैसा कि मैंने आपको बताया 12-13 दिनों का दोस्तों ये मैच था ग्रुप स्टेज। लगभग 3 मिलियन लोगों ने इसमें राइडरशिप किया, यानी सफ़र किया है। मेट्रो स्टेशन में साथियों saving stadium and the key destination 37 था। लगभग 35% जो फैन थे वो मेट्रो का इस्तेमाल कर रहे थे और लगभग दो लाख सड़सठ हज़ार नौ सौ जो, जो वहाँ के जो दर्शक थे वो साथियों राइडरशिप, राइडरशिप का इस्तेमाल कर रहे थे। वहीं पे 320 जो पैसेंजर थे per minute highest flow into the single station, यानी हर मिनट 320 लोग वहाँ पे ट्रैवल कर रहे थे। साथियों बावन परसेंट जो फैन थे वो मेट्रो का इस्तेमाल कर रहे थे ओपनिंग सेरेमनी में जो 12 तारीख को दोस्तों किया गया था, और 29% जो है metro for transport in the nine stadium, और वहीं पे लगभग पाँच लाख पैंतीस हज़ार पाँच लाख पैंतीस total number of trip and from the stadium, यानी दोस्तों लगभग पाँच लाख पैंतीस हज़ार ट्रिप किया गया। तो साथ ही पूरी आंकड़ा, पूरा दोस्तों डिटेल, पूरा डाटा जो है वो कतर के तरफ से एफसी एशियन कप को मैच को लेकर दिया गया। कुछ बातें और भी बताई गई हैं। राइडरशिप जो ग्रुप स्टेट जो एशियन मैच चल रहा था उनमें से 3 Lakh लोग वो मेट्रो का इस्तेमाल किए थे, मेट्रो का और लूसेल ट्रम का लगभग एक लाख तेरह हज़ार लोग जो है वो राइडरशिप का इस्तेमाल किए हैं। यानी राइडरशिप मतलब दोस्तों कुछ लोग जो थे वो अपनी गाड़ी से आए हैं या फिर कोई अलग-अलग गाड़ियों से आए हैं। तो दोस्तों ये पूरा आंकड़ा जो है वो कतर की तरफ से दिया गया। साथियों एक खबर और आ रही है एफसी एशियन मैच कप को लेकर। जैसा कि भाइयों जानते ही होंगे कतर में एफसीएन मैच, मैच कप का काफ़ी ज़्यादा लोग मैच देखने के लिए आ रहे हैं। तो साथियों एक रिकॉर्ड बन चुका है, अब तक दस लाख अड़सठ हज़ार पाँच सौ सत्तासी लोग जो है मैच देखने के लिए कतर स्टेडियम में आ चुके हैं, जो कि एक तरह का all time record breaking tournament बन चुका है। साथियों कतर में अब तक जितना भी टूर्नामेंट हुआ था इतना ज़्यादा लोग कभी भी मैच देखने के लिए नहीं आए थे, वो भी सिर्फ कुछ दिनों के अंदर ही। तो दस लाख अड़सठ हज़ार पाँच सौ सत्तासी लोग अब तक स्टेडियम में मैच देखने आ चुके हैं। साथियों जो राउंड जो 16 का मैच चला था जनवरी 31 जनवरी को, यानी चला है, वो दो मैच खेली जा रही हैं उज्बेकिस्तान और थाईलैंड के बीच में दो बजकर तीस मिनट में।
अल जनूब स्टेडियम में। दूसरा मैच दोस्तों आज खेला जा रहा है सऊदी अरेबिया और कोरिया रिपब्लिक यानी रिपब्लिक ऑफ कोरिया के बीच में एजुकेशन सिटी स्टेडियम में 19 बजे। तो ये दो मैचें दोस्तों आज जो है वो खेली जा रही हैं। अगली जो खबर दोस्तों आ रही है एफसी एशियन कप को लेकर ही आ रही है। साथियों खबर है journalist ban for confronting Iraq coach at Asian Cup. साथियों इराक के <clears throat> Iraq के जर्नलिस्ट को दोस्तों बैन कर दिया गया है साथियों एफसी एशियन कप को लेकर। अब दोस्तों इसके बारे में खैर मुझे अच्छे से नहीं पता है, इसके बारे में पढ़ना चाहते हो तो आप जाकर पढ़ सकते हो। तो साथियों कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, टेक केयर।